swamivivekananda स्वामी कैसे बन गए, सुनिएगा जरा कहानी, शायद मैंने एक दिन बोला हो। एक बार swamivivekananda, आपको पता है शिकागो सम्मेलन में फेमस हुए थे swamivivekananda, हिंदी में भाषण दिया था शिकागो सम्मेलन में। swamivivekananda हमारे जैसे आप जैसे बिल्कुल साधारण पुरुष थे। वो अपने कर्मों से, अपने महान कार्यों से महान बने। हर इंसान अपने कार्यों से महान बनता है। वो कैसे महान बने? एक बार वो घोर तपस्या कर रहे थे। <coughs> swamivivekananda एक बार घोर तपस्या कर रहे थे और उनके सामने एक विदेशी महिला आकर नृत्य करने लग गई, उनका ध्यान भटकाने लग गई। और जब वो उनका ध्यान भटकाने की कोशिश करने लगी, तरह तरह के एक्शन रिएक्शन करने लग गई, तो उसने क्या किया, काफी देर तक swamivivekananda ने आंख नहीं खोली। बार बार जाए, कभी उनकी गोद में बैठे, कभी उठे, कभी बैठे, ऐसे करके उनका ध्यान भंग करी, लेकिन उन्होंने आंखें नहीं खोली। तब उन्होंने विनती करी, हे स्वामी आप आंखें खोलिए प्लीज और मेरी एक बार बात सुनिए। swamivivekananda जी ने आंख खोली, भाई कोई विनती कर रहा है। बोले, हे देवी आपको क्या चाहिए, आप इतनी देर से यहां कष्ट कर रहे हैं, आपको क्या चाहिए? तो उसने कहा कि मैं आपसे विवाह करने की इच्छा रखती हूं, मैं आपसे विवाह करना चाहती हूं। विवेकानंद जी ने कहा कि आप मेरे से विवाह कर कर क्या करेंगे? उन्होंने कहा कि मैं आपसे विवाह करके आप जैसा एक सुंदर सा सुशील और गुणवान बच्चा पैदा करना चाहती हूं, जिससे कि गुणवान बच्चा पैदा होगा और कल को विश्व में जाकर वो बहुत आपकी तरह बहुत बड़ा आदमी बनेगा और विश्व में मेरा नाम होगा कि ये उसकी माता है। तो विवेकानंद जी ने बड़े सरल स्वभाव से उत्तर दिया कि आप मेरे बच्चे की मां बनने की बजाय मुझे गोद ले लो, मेरी माता बन जाओ। समझ में आई मेरी बात आपको? ये उनका स्वभाव था। तुम्हारे जैसा होता तो कहता हाँ चल इब्बे, हाँ कोई दिक्कत नहीं, एक मिनट में आप लोग अपना नियंत्रण खो बैठते, क्योंकि उन लोगों के मस्तिष्क पर पूरा कंट्रोल है उनका। वो लोग संत महात्मा ऐसे ही बने। महात्मा बुद्ध अपनी पत्नी को छोड़कर चले गए, शायद समझ में आई मेरी बात आपको? अपनी पत्नी को छोड़कर चले गए, बच्चे को छोड़कर चले गए। कैसे महात्मा बुद्ध महात्मा बन गए? शादी के बाद परिवार को छोड़ देना, त्याग देना, बेटे आया समझ में? और त्याग दिया, और वो क्यों? क्योंकि उनके उनके बस में क्या था, उनका हाइपोथैलेमस, दिमाग जिसके कंट्रोल में हो गया वो दुनिया में कहीं भी विजय पा सकता। मेरी बात आप शायद समझ पाए हो तो आया बेटे समझ में आपको? इन दिनों आपके हार्मोन कंट्रोल में नहीं होते। सबसे ज्यादा हार्मोन एक्टिवेट होते हैं सेक्सुअल हार्मोन, और इस एज में आकर होते ही सोलह सत्रह अठारह साल की उम्र में आकर, जब आपकी नई नई जवानी आती है, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस साल की उम्र आती है, उसमें आकर आप लोगों के सेक्सुअल हार्मोन एक्टिवेट हो जाते हैं। यस या नो? और ये ज्यादातर जब सेक्सुअल हार्मोन, लड़का हो चाहे लड़की हो, खान पान ऐसा हो गया है, शरीर कंट्रोल में, देखो इस बात पे हंस रहा है, मैं कह रहा हूं सेक्सुअल हार्मोन इसका दिमाग पहुंच गया ना, वहीं पहुंच गया इसका हाइपोथैलेमस तुरंत, ये मन मन दिमाग में सीन भी बनाने लग गया होगा।
ओ भाई काम की चीज पढ़ ले, मैं सिखा रहा हूं ये कुछ और सीख रहा है। इन दिनों में ये बहुत ज्यादा एक्टिवेट होते हैं क्योंकि खान पान ऐसा होता है। और बेटे अगर आप इन पर नियंत्रण पा लेते हैं, आपने देखा होगा बहुत सारे माता पिता हर टाइम अपने बच्चों के पास रहते हैं, उनको फोन नहीं देते, क्योंकि फोन देने से क्या होता है, फोन में आप सर्च कर रहे हो कुछ आ रहा है कुछ, उसमें गंदी गंदी चीजें आ जाती है, बच्चा उसको देखकर फिर अलग से ही अपना नियंत्रण खो बैठता है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? और फिर उसका ध्यान उन चीजों की ओर आकर्षित हो जाता है, मैं भी ऐसे करूंगा, मुझे भी मजे लेने हैं, मैं भी, ये सच्ची बात है बेटे ये। और वो आप पता क्या है, देखो कुछ बच्चे हंस रहे हैं, उनको इसमें मजा आ रहा है, लेकिन उसको ये नहीं पता कि अभी आप तीन चार पांच साल ये चीजें करके उसके बाद अपनी जिंदगी को डिस्ट्रॉय कर दोगे पूरी तरह से। क्योंकि जब आपकी एज, आपको पता है जब इंसान छब्बीस सत्ताईस साल का होता है ना, आप है ना बीस बाईस साल के लड़के से प्रेम करना, बीस बाईस साल का लड़का प्रेम करेगा और सिर्फ क्या कहेगा, चलो चॉकलेट खाने, चलो बर्गर खाने, चलो पिज्जा खाने, चलो कैफे में, चलो ओयो में, यही काम है बस। सच्ची बात है। छब्बीस सत्ताईस साल के लड़के से अगर जो बात करनी शुरू करोगे मैच्योर इंसान से, वो अपनी गर्लफ्रेंड को क्या बोलेगा, रीजनिंग की किताब लाकर पढ़ लेना, वो किताब बहुत अच्छी है, मैथ की बुक पढ़ लेना, वो किताब बहुत अच्छी है, फला सीएचएसएल के फॉर्म निकले हुए हैं भर देना, और फलाने दिन पेपर होगा, और अगर जो कुछ भी चाहिए तो मैं तुम्हें नोट्स भेज देता हूं, नोट्स पढ़ लेना, और दिन में कम से कम पांच घंटे पढ़ा करो। वो उसका मैच्योरिटी लेवल आई है, क्योंकि वो अपनी गर्लफ्रेंड को ये समझाना चाहता है कि सब कुछ करके देख लिया, कुछ नहीं है, सिर्फ अंत में आकर छब्बीस सत्ताईस साल का होकर जब इंसान समझ में आती है ना बात उसके, तब उसको पता चलता है जीवन कितने बड़े संघर्षों से भरा हुआ है। और वो कहता है कि मैं तो इस एज से गुजर गया हूं, अभी तू तेईस साल की है, मैं छब्बीस साल का हूं, तो तुझे अभी पता नहीं है कि तू जब छब्बीस की होएगी तो तेरे साथ क्या बीतेगी। पड़ोस वाले, अड़ोस वाले, साथी, रिश्तेदार ये पूछेंगे क्या करती है, क्या करता है, तो जवाब नहीं होगा, कोचिंग लेते हैं बस, उसके अलावा कुछ नहीं। और अगर जो आप छब्बीस सत्ताईस साल की एज में, पच्चीस साल की एज में नौकरी पे होगे तो क्या बोलोगे, पुलिस में हूं, आर्मी में हूं, नेवी में हूं, रेलवे में हूं। आप शायद मेरी बात को समझ पाए। अभी आप लोगों को सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस साल की एज में सिर्फ आपको यही दिखता है, प्यार करना है, लड़के पटाने हैं, लड़कियां पटानी है, एक में काम नहीं चल रहा तीन पटानी है, अलग अलग तरह के स्वाद लेने हैं। सच्ची बात है बेटे ये। लेकिन जब आप मैच्योर होगे, जब आप छब्बीस सत्ताईस साल के होगे, जब आपकी एज हाथ से रेत की तरह निकलती जाएगी, तब आपको पता चलेगा रियल मजा ये सेक्स करना नहीं था। रियल जो मजा था वो बेटे नौकरी लगकर अपने आप को सक्सेस करके अपने आप को गांव में सिद्ध करना है कि मैं फलाने का बेटा हूं। ना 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 ना, वो मेरे पिता है। और याद रखना, एक बेटे के लिए, एक संतान के लिए सबसे बड़ा गर्व का पल होता है जब वो ये फील कराए कि उसके पिताजी। हमारी क्या औकात है, हमें कोई नहीं जानता, पता आपको, हमें कोई नहीं जानता, हमें किस नाम से जाना जाता है, यो फलाने का बेटा है, यो फलाने की बेटी। लेकिन जिस दिन आपके पिता को आपके नाम से संबोधित करने लग जाए, उस दिन आप समझ लेना आप सक्सेस हो।
समझ में आई मेरी बात आपको? कैसे सर? 2016 में रियो ओलंपिक में 8 सेकंड रहती थी और 8 सेकंड, लास्ट के 8 सेकंड में साक्षी मलिक ने पासा पलट दिया, हारती हारती बाजी जीत गई। और जैसे ही उसने पदक जीता साक्षी मलिक ने रियो ओलंपिक में, वो जैसे ही इंडिया में आई, एयरपोर्ट पे उनके जो पिताजी थे, रोहतक के है वो लड़की, रोहतक के मोखरा गांव की, उसके पिताजी दिल्ली एयरपोर्ट पे उसका स्वागत करने के लिए खड़े थे और वहीं पर स्वागत करने के लिए खड़े थे नरेंद्र मोदी। और आपको पता है नरेंद्र मोदी ने उनके पिता से हाथ मिलाया, उनकी माता को नमस्कार किया और दोनों से हाथ मिलाकर उनको कहा तुम्हारी संतान बहुत योग्य संतान है, अच्छी संतान है। एक औलाद की वजह से देखो साक्षी मलिक के पिता को प्रधानमंत्री जानते तक नहीं थे और मिल भी नहीं सकते, औकात भी नहीं है भाई साहब हमारी कि हमारे पिताजी प्रधानमंत्री से मिल ले, पता होगा दूर से ही हाथ हिलाते हैं प्रधानमंत्री, लेकिन प्रधानमंत्री ने साक्षी मलिक के पिता से हाथ मिलाया, क्यों? क्योंकि एक संतान ने उनका नाम रोशन किया। समझ में आई मेरी बात आपको? एक संतान है अपने मां बाप का नाम रोशन भी कर सकती है और अपने मां बाप का नाम बिगाड़ भी सकती है, गांव में थूथू भी करवा सकती है और गांव में वाह भी करवा सकती है। वो संतान के ऊपर डिपेंड करता है। शायद मेरी बात आप समझ पाए होगे, समझ में आई बात आपको? उदाहरण ले लो, बहुत उदाहरण है, बहुत गरीब गरीब बच्चे। आदित्य है लड़का, रैंक आया, फर्स्ट रैंक आया उसका आईएएस में, गरीब परिवार का लड़का था, आज फर्स्ट रैंक आईएएस बन गया। मानते होगे बात को? मेहनत करी, आज उसके पिता को दुनिया जान रही है, आदित्य को जान रही है, उसके पिता का इंटरव्यू ले रहे हैं मीडिया वाले। तुम्हारे पिता का मीडिया वाले, तुम्हारे पिताजी खुद मीडिया वालों के पास जाते, मेरा इंटरव्यू ले लो, हमारे खेत में ट्रांसफार्म तार के ले गए चोर, तो मीडिया वाले आते तक नहीं। बोलो गलत कह रहा हूं तो मैं? यहां मीडिया हो चाहे कोई हो, चाहे मोदी हो चाहे कोई हो, हर इंसान किससे मिलता है जो सक्सेस है। अपने आप को सक्सेस बनाओ, अपने आप को कामयाब बनाओ, आगे बढ़ो। समझ में आया बेटे? और सबसे ज्यादा कंट्रोल किसको लेकर आओ? हाइपोथैलेमस। ये है पूरे बॉडी को कंट्रोल करता है ये। सभी हार्मोन को कौन कंट्रोल करती है जल्दी बोलो? पीयूष। और पीयूष को कौन कंट्रोल करता है? हाइपोथैलेमस। बेटे समझ में आया आपको? अरे आया।